So hey guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty 50 और bank Nifty के ऊपर मंडे के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे nifty 50 और bank Nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। समटाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ और जब कभी भी टाइम मिलता है तब मैं एक एजुकेशन पर्पस में या फिर किसी स्टॉक को लेके वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और जिन लोगों ने अभी तक Channel Membership ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से Channel Membership ज्वाइन कर लो। Channel Membership ज्वाइन करने के बाद आपको उसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, आपको एक्स्ट्रा गाइडेंस वीडियोस मिलेंगे, एक्सपायरी के लिए आपको एक्स्ट्रा स्ट्रेटेजी वीडियो मिलेगा। इसके साथ साथ आपको कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, Option Chain Analysis के ऊपर वीडियोस जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। इसके साथ साथ आपको स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलेंगे। आज मॉर्निंग को ही मैंने यूट्यूब के चैनल पे मैंने, अ, मेंबर्स के लिए स्टॉक रिकमेंडेशंस डाला हुआ है, तो जिन लोगों ने मिस किया है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। इसके साथ साथ आपको आपके क्वेरीज का अर्ली रिप्लाई मिलेगा। तो ये जो सारे बेनिफिट्स है ये सिर्फ और सिर्फ आपको Channel Membership ज्वाइन करने के बाद ही मिल सकते हैं। तो इसके लिए आपको Channel Membership ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड की हुई है। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप Channel Membership ज्वाइन कर सकते हो। और बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि आप गूगल पे से हम लोग पेमेंट कर सकते हैं क्या, तो ऐसा नहीं होता है। आपको यूट्यूब के थ्रू ही जो है मेंबरशिप लेनी पड़ेगी, क्योंकि मैं आपको जो सर्विस देने वाली हूँ वो यूट्यूब के थ्रू ही देने वाली हूँ, तो आप मुझे पर्सनली पैसे मत भेजिए। इसके साथ साथ एक और मैंने लिंक नीचे दी हुई है इंस्टा मोजो की, तो वो लिंक है जिन लोगों को भी डोनेशन करना है हमारे चैनल के लिए, वो लिंक उसके लिए है। तो आप दोनों लिंक में जो डिफरेंस है वो ध्यान में रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग वहाँ पे पैसे भेज रहे हैं, तो ऐसा नहीं करिएगा आप। आपको यूट्यूब के थ्रू ही मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। इंस्टा मोजो की जो लिंक है वो डोनेशन के लिए है, जिन लोगों को भी डोनेशन करना है हमारे चैनल के लिए वो लोग वहाँ पे कर सकते हैं, तो ज़रूर देख लीजिएगा और Channel Membership ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको एक अच्छे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना डीमैट अकाउंट खोलना है और इसके साथ साथ अगर आपको वो फ्री मिले और इसके साथ साथ आपको ज़ीरो ब्रोकरेज फॉर थर्टी डेज मिले, इसके साथ साथ आपको स्टॉकेज प्रीमियम मेंबरशिप मिले, वो भी थाउजेंड रुपीज़ की, तो आपको और क्या चाहिए। तो ये जो सारे बेनिफिट्स है ये अपस्टॉक्स मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए दे रही है, तो आपको ज़रूर इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाना चाहिए और अपस्टॉक्स के थ्रू अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहिए, क्योंकि Upstox is the best platform for trading. यहाँ पे मुझे कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं हुई है आज तक का हमारा जो एक्सपीरियंस है अपस्टॉक्स का वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहा है। तो I hope कि आप लोग को भी ये बेनिफिट्स जो है वो मिले और जल्दी से जल्दी अपना अकाउंट जो है वो ओपन कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड की हुई है। सो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो nifty 50 के साथ। तो Nifty की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो Nifty की अगर क्लोजिंग की बात करें तो 11,214 के पास Nifty ने हमें आज क्लोजिंग दे दी है। तो आज भी Nifty ने 200 का लेवल जो है वो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखा हुआ है। और Daily Chart के ऊपर देखें तो Daily Chart के ऊपर आज भी सेकेंड डे पे भी एक बुलिश कैंडल Nifty ने फॉर्म की है। सो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो Nifty जो है वो 11,300 350 तक बढ़ सकता है। यहाँ से जो मेन हडल जोन है वो 11,300 और 350 के पास ही है, तो वहां से हमें गिरावट जो है वो देखने को मिल सकती है। फिलहाल के लिए अगर हम लोग बात करें तो 10,950 और 11,350 के बीच में ही Nifty हमें ट्रेड करता हुआ दिखाई दे सकता है, अनलेस एंड अनटिल अगर 850 800 ब्रेक होता है डाउन साइड के लिए, तो ही Nifty के अंदर हम लोग जो है वो ट्रेंड चेंज होते हुए देख सकते हैं। सो ये आपको ध्यान में रखना है डाउन साइड के लिए जब तक 850 होल्ड हो रहा है Nifty पॉजिटिव है, Nifty बुलिश है। तो अभी हम लोग Nifty की फर्स्ट option chain discuss कर लेते हैं। तो अभी मेरे सामने 13 AUGUST के एक्सपायरी की ऑप्शन चेन है nifty 50 की। कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 23 लैक्स का, जो कि बना हुआ है 11,500 के लेवल के ऊपर। सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 22 लैक्स का, जो कि बना हुआ है 11,300 के लेवल के ऊपर। कॉल साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा राइटिंग हमें दिखाई दे रही है 12 लैक्स की, जो कि हुई है 11,500 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट राइटिंग हुई है 11,94,000 की, जो कि हुई है 11,300 के लेवल के ऊपर। तो जैसे मैंने आपको 2 से 3 वीडियोस में कहा है कि अपसाइड के लिए Nifty के लिए 11,300 350 मेजर रेजिस्टेंस है। ये पार होने के बाद ही Nifty हमें 11,500 और 600 के तरफ बढ़ते हुए दिख सकता है। लेकिन जब तक ये जोन पार नहीं होता है Nifty के अपसाइड के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है और फिर से हमें यहाँ पे गिरावट भी देखने को मिल सकती है। अगर अच्छी खासी बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिली 300, 350 के ऊपर तो Nifty जो है वो हमें 11,500 तक बढ़ता हुआ फिर दिखाई दे सकता है। सो, यहाँ पे Nifty के लिए अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस रहेगा 11,300 और उसके बाद में 11,500 का लेवल। वही डाउन साइड के लिए अगर हम लोग बात करें तो पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 28 लैक्स का, जो कि बना हुआ है 11,000 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो है 22 लैक्स का, जो कि बना हुआ है 11,100 के लेवल के ऊपर। वही पुट साइड में अगर हम लोग देखें आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हुई है 13 लैक्स की, जो कि हुई है 11,000 के लेवल के ऊपर। सेकेंड हाईएस्ट राइटिंग हुई है ट्वेल्व लाख सिक्सटीन थाउजेंड की 10,500 के ऊपर और थर्ड हाईएस्ट हुई है 12 लैक्स की, जो कि हुई है 11,100 के लेवल के ऊपर। तो अभी अगर हम लोग बात करें सपोर्ट की इस ऑप्शन डेटा के ऊपर से, तो देखिए डाउन साइड के लिए 11,000 से लेके 11,100 ये जो जोन है Nifty के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जब तक इस जोन के ऊपर चल रहा है Nifty तब तक Nifty के 11,500 के चांसेस जो है वो बने हुए हैं। मतलब यहाँ से Nifty हमें धीरे-धीरे करके 11,500 की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जो लोगों ने लॉन्ग की पोजीशंस बनाई हुई है वो लोग अपना स्टॉप लॉस जो है वो 11,050 के पास रख ले, क्योंकि ये अगर ब्रेक होता है तो यहाँ से फर्दर वीकनेस डाउन साइड के लिए कंटिन्यू होती हुई हमें Nifty के अंदर फिर दिखाई दे सकती है। तो अभी अगर नेक्स्ट वीक की बात करें हम लोग तो देखिए यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है वो ये है 11,000 से लेके 11,100 का। अगर ये सपोर्ट जोन टूटता है तो फर्दर वीकनेस कंटिन्यू होती हुई हमें Nifty के अंदर दिखाई देगी। फिर Nifty हमें 10,850 और अगर 10,850 800 नहीं होल्ड हुआ तो यहाँ से 10,500 तक वीकनेस जो है वो कंटिन्यू होती हुई हमें दिखाई दे सकती है Nifty के अंदर। सो अभी Nifty के लिए हमने ऑप्शन डेटा से सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो देख लिया है, तो चलिए चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर nifty 50 के। सो, अभी मेरे सामने Nifty का one day candlestick pattern chart है। So Nifty open flat but remain consolidative for the most part of the trading session with buy on decline strategy. तो मैंने कल ही आपको बताया था कि देखिए डाउन साइड के लिए जब Nifty आता है तो हमें एक बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल सकता है, मिलता है मार्केट के अंदर। सो यहाँ पे देखिए Nifty ने Daily Chart के ऊपर एक स्मॉल बुलिश कैंडल फॉर्म की है but an inside bar as it traded inside the trading range of the last session. So यहाँ पे Nifty जो है वो एक रेंज में स्टक हुआ में दिखाई दे, दे, दे रहा है। तो यहाँ पे तो देखिए index has got stuck in range but forming higher lows and supports are slightly shifting higher from the last three trading session. So now यहाँ पे Nifty को इम्पोर्टेंट क्या है, 11,150 के ऊपर ही रहना, तभी यहाँ से हम लोग अपसाइड के लिए Nifty के अंदर 11,330 से लेके 350 तक के लेवल्स और उसके बाद में 11,500 तक के लेवल्स जो है वो देख सकते हैं। डाउन साइड के लिए जैसे मैंने आपको ऑप्शन डेटा के ऊपर से कहा कि 11,100 और 11,050 ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है Nifty के लिए, और जब तक इसके ऊपर है तब तक हम लोग नहीं कह सकते कि Nifty जो है वो यहाँ से डाउन साइड के लिए फिसल सकता है या फिर यहाँ से Nifty जो है वो डाउन ट्रेंड के लिए जा सकता है। तो अगर हम लोग देखें आज Nifty के अंदर हमें क्या देखने को मिला, सो, आज Nifty ने ओपनिंग की थी 11,186 के पास, इंट्राडे हाई किया था 11,231 के पास, इंट्राडे लो किया था 11,142 के पास और अभी फिलहाल क्लोजिंग दी है 11,214 के पास। तो देखिए यहाँ से नेक्स्ट सेशन के लिए Nifty के लिए कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे। फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 11,180 और 150 का लेवल। अगर ये सपोर्ट जोन Nifty तोड़ देता है तो यहाँ से फर्दर सेलिंग प्रेशर हम लोग Nifty के अंदर देख सकते हैं, जो Nifty को 11,050 के तरफ फिर लेके जाएंगे। वही अगर हमने देखा कि Nifty ने 11,000 का लेवल तोड़ दिया है तो डाउन साइड के लिए Nifty के लिए 10,850 का क्रूशियल सपोर्ट लेवल रहेगा। वही अपसाइड की बात करूं तो अपसाइड के लिए देखिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से 11,250 का लेवल। अगर ये रेजिस्टेंस पार होता है तो Nifty हमें 11,330 के तरफ बढ़ता हुआ फिर दिखाई दे सकता है। फिर नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस जोन है, हडल जोन है nifty 50 के लिए, वो रहेगा 11,330 से लेके 350 का लेवल। तो ये Nifty के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर जरूर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो अभी Nifty के लिए तो हमने देख लिया, तो चलिए चलते हैं अभी bank Nifty के ऊपर। सो अभी मेरे सामने bank Nifty की ऑप्शन चेन है 13 AUGUST के एक्सपायरी की, और bank Nifty की जो आज की क्लोजिंग आई है वो आई है 21,754 के पास। तो देखिए क्लोजिंग बेसिस के ऊपर बात करें तो bank Nifty 21,500 के ऊपर की क्लोजिंग देने के लिए कामयाब रहा है। आज भी 100 पॉइंट्स चढ़ के बंद हुआ है। तो अच्छी खासी जो bank Nifty के अंदर हमें जो है वो मूवमेंट दिखाई दे रही है। यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो 21,500 ये लेवल bank Nifty के लिए इंपॉर्टेंट है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर। अगर ये लेवल टूटता है तो फर्दर सेलिंग प्रेशर जो है वो कंटिन्यू होता हुआ हमें bank Nifty के अंदर देखने को मिलेगा। तो अभी कॉल साइड से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है एट लाख थर्टीन थाउजेंड का, जो कि बना हुआ है बाईस हजार के लेवल के ऊपर। सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो बना हुआ है six lakh sixty six, sixty seven thousand का, जो कि बना हुआ है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के लेवल के ऊपर। वही कॉल साइड में अगर हम लोग देखें आज सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग कहाँ पे हुई है तो two lakh sixty six thousand की और two lakh seven sixty five thousand की और टू लाख सेवेंटी थाउजेंड की हुई है बाईस हजार, ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के लेवल के ऊपर। तो यहाँ पे nifty bank के लिए बात करें तो बाईस हजार का लेवल जो है वो मेन हडल लेवल है और जब तक इसके ऊपर bank Nifty सस्टेन नहीं होता है अपसाइड के कोई लेवल्स पॉसिबल ही नहीं है। अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर बाईस हजार पार होगा तो ही nifty bank हमें तेईस हजार के तरफ बढ़ता हुआ फिर दिखाई दे सकता है। सो मेन हडल है ट्वेंटी टू थाउजेंड का लेवल। वही डाउन साइड की अगर हम लोग बात करें तो पुट साइड में सपोर्ट कहाँ पे बना हुआ है nifty bank के लिए, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है five lakh seventy nine thousand का और five lakh seventy eight thousand का, जो कि बना हुआ है ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल के ऊपर। वही पुट साइड में अगर हम लोग देखें हाईएस्ट एडिंग कहाँ पे हुई है कॉन्ट्रैक्ट्स की, तो सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग हुई है टू लाख फोर्टी फोर थाउजेंड की और टू लाख की, वो भी हुई है इक्कीस हजार और इक्कीस हजार पाँच सौ के ऊपर। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो इम्पोर्टेंट जो सपोर्ट है वो डाउन साइड के लिए ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी वन थाउजेंड का लेवल है nifty bank के लिए। तो अभी हम लोग चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty bank के। सो nifty bank ने Daily Chart के ऊपर एक बुलिश कैंडल फॉर्म की है। तो अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट सेशन के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की, तो मैंने अभी आपको जैसे ऑप्शन डेटा के हिसाब से बताया वही दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं। अगर हम लोग इंट्राडे की बात करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 21,550 का लेवल, यहाँ से सेकेंड इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 21,350 का लेवल और उसके बाद में 21,050 का लेवल। वही अपसाइड की अगर मैं बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 21,850 का लेवल, 22,050 का लेवल और 22,250 का लेवल। ये nifty bank के लिए अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस का काम करते हुए हमें नेक्स्ट सेशन में दिखाई दे सकते हैं। तो जो भी लेवल्स मैंने अभी आपको बताए हैं वो प्लीज अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी।
सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। वही अगर आपने मुझे अभी तक टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। मैं एवरी डे लाइव मार्केट में वहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो है वो अपडेट करती रहती हूँ, तो आप मुझे वहाँ पे भी ज्वाइन कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Telegram channel की लिंक जो है वो आपको प्रोवाइड की हुई है। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.